में 300 पोइंट का निफ्टीव मुमेंट आ गया देखें इंट्राडे लो से इंट्राडे हाई के बीच में लगबग 300 पोइंट का डिस्टेंस है और देखें बहुत ही फास्ट तरीके सा आया उसके बाद एक करेक्शन भी आया लेकिन इस चीज को हम समझाएंगे आपको और य और इस डाउंट्रेंड का यहां से रिवर्सल का सिगनल आना स्टार्ट हुआ था यहां पर देखें हमारा एंट्री पोइंट था और कल में मैंने आपके वीडियो में डिसकस किया था कि अब जो है यह जो है यह हमारा एक इंपोर्टन्ट लेवल बन जाएगा अब यहां प अगरेशींब एंट्री भी करते हैं मैंने आपके साथ शेलिग वाले पोज़िशन छोड़ दिया उसके बाद हम आगये वाले पोज़िचन पर मार्केट में आज नीचे की तरफ सांदार तरीके से डी मिला 21 900 के नीचे ही प्राइस आया और यहां से हमारा एक देखिए यहां से 2900 पर अगर आप फ्यूचर बाय करते हैं उसके बाद आप यहां का एक पुट बाय कर लेते हैं तो एक सांदार ऊपर के लिए टार्गेट के हो जाता है और पहले ही दिन में देखिए 300 का आपको मुमिंट मिल गया अगर कोई 100 रुपे का पूट बाय किया है अगर आप 200 के यहां पर अगर कैप्चर कर लेते हैं तो पूट में आपको 50 का लोस होगा और फ्यूचर में आपको 1500 टोटल मिल जाएगा यानि कि 100-500 पोईं इसको बहुत ही धियान में रखना होता है जैसी रेजिस्टेंस पाया आपको पर्सेल प्रोफिट गुक कर नहीं है क्योंकि देखिए मार्केट में निफ्टी बैंक निफ्टी में सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस इतनी अच्छी तरह से काम करते देखें सपोर्ट पैया नह के बाद मॉल्टीपर टाइम सट्यम्ट हुआ उसके बाद सपोर्ट को ब्रेक किया मैंने बोला कि देखिए ब्रेक कर रहा है यहां से नीचे की तरह बड़ा टार्गेट ओपन हो सकता है लेकिन यह ब्रेकडाउन फेलियर कल ही मैंने आपके साथ डिसकस किया यह यह लाष्ट सेलिंग जोन है और यहाँ पे चोटे मोटे लोसे सोते हैं क्योंकि नीचे की तरफ के सेलिंग में इसथे बाद यहां से देखिए डियूर्स का सिग्नल मिला यह चोटे मोटे लोसे वे तो अच्छा प्रोफिट होगा अगर ऊपर नहीं जाता है तो देखिए यहां से एक पैटर्न बना सकता है और यह अज के दिन में सेलिंग क्यों आया आज के दिन में इंट्राडे में आप देख रहा है कि 22,200 के आसपास में प्राइस आया वह आपस में आप देख रहा है कि आपका लगभग 100-500 पॉइंट स्पीड में नीचे की तरफ गिर गया अब एक क्यों गिरा क्योंकि आप देखिए न एवरेज कितना दूर है मैं आपको यह बहुत बार हर बार बार चीज बताता हूं कि एव तो थोड़ा सा आपको छोटे टाइम फ्रेम में उसको चेक करना है थोड़ा सा जिसे कि यहां पर आपके एक रेजिस्टेंस है तो आप आजाए यह पांच मेंट के चार्ट पर ठीक है तो आपको वहां पर देखिए कुछ चीजे क्लियर समझ में आएगा अगर आप पांच चेक काफी बढ़ जाती है अब यहां पर उसके बाद एक रेट केंडल ही मिला छोटा सा इस्टोपलोस यहां से आप एक छोटा सा सेलिंग भी कर सकते हैं नहीं भी करेंगे तो चलेगा लेकिन अगर आज यह आपने शूटिंग इस्टार देखा आपको यहां से जो है कम से क पहली बात तो यह होता है कि हमें टार्गेट पर प्रोफिट बुक करना होता है दूसरा यह अगर काइंडरेश्टी का फोर्मेशन मिले तो और प्रोफिट बुक करना होता है तो सिंपल तरीका आपको देखिए कभी भी ट्रेड यह इन्वेस्ट करें तो आप इसीच को सबस्क्रां कि है प्लस में एक रीजिस्टेंस तो चug करता है इसलिए की पर्सिय को फ्रोफित बुक बूखि करना छही को प्रोफिट कर रहा है उसको ध्यान में रखना चाहिए अगर आपने यहां पर ट्रेट लिया है और यह स्पूटिंग स्टार उसके बाद एक रेट केंडल बना के नीचे आ जाता है तो इसमें सभी हम एकजिट कर सकते हैं फिर से फ्रेस अगर इधा बाइंग के बनेंगे तो उसमें हम देखेंगे लेकिन इस चीज को समझें कि देखें मार्केट यहां पर एक रेजिस्टेंस लिया है इसका मतले में सेलिंग में नहीं आ गया अब यह डाउन ट्रेंड जो था और डाउन ट्रेंड अब यहां पर अप्ट्रेंड में चेंज हो चुका है ठीक है तो अब यह जो है 500 के जोन में तब थोड़ा सा 400-500 पॉइंट का हमारा टार्गेट ऊपर की तरफ ओपन हो रहा है अज के दिन में हो चुका है कल हुए मैंने आपके साथ बताया था तो जो अग्रेशिव ट्रेड यहां पर लिया उसके लिए अच्छी बात है जिसने नहीं लिया कोई दिकत न खुआ हुआ है अगर यहां पर भी अगर आप नहीं ले सकते हैं तो आपको अनारेसिस को अ